इस वीडियो में हम बात करने वले हैं कि हमारे आइफोन में OTP नहीं आ पा रही है कि OTP One Time Password हमारे अजर आइफोन में नहीं आ पाता है मैसेज के तुरू तो हमें क्या करना चाहिए देखें सबसेपहला आपको साइट को निपड़ी पड़ेगी यहां पर Firefox को लिजी और यहां पर आप डॉट डिटेक्टर साइट को सर्च कर लिजी कि तुरू इस अब यहां पर साइट को खुल जाएगी त्यक्ते अब यहां पर यह अपशिए इपल को सर्च कर लिज्गा ठ आईफोन की बड़ यहां पर किसी पर भी एक्टिविटेश जादर नहीं होनी चाहिए पर न दिक्कत हो सकते हैं उसके बाद आप जो अपने आईफोन की सेटिंग्स में चाहिएगा और जाने के बाद यहां पर होम पेज पर जब जाहेंगे तो आप नीचे चाहिएगा स्क्रीन टाइम को यहां से इस वाले पर से रिस्टिक्ट और प्राइविसी रिस्टिक्शन पर से बंद रखिएगा हमेशा क्योंकि यहां पर कभी-कभी हमारे मैसिजिस वग्यरा पर लगी रहती है तो आप ही जाते हैं तो शोन ही करती है कोई सी सेटिंग्स ऐसी इनेबल हो जाती है उसके बाद यहीं पर ही आप मैसिजिस एप्लिकेशन में भी चाहिएगा ठीक है यहां पर और यहां से इसको इनेबल करके रखिएगा ठीक है आई मैसिजिस को और सबसे वैरी इंपोर्टेंट आपके सिम के अंदर रिचार्ज होना ज़रूरी है चाहे फिर चाहे तो अगर आपका सिम कुछ भी दिकत चला हो समें लेकिन अगर रिचार्ज नहीं है सब कुछ ठीक है तो भी ओटीपी आपके नहीं आप आएंगे ठीक है यहां पर मिनिमम रिचार्ज की आप जरूरत परती है सिमों के अंदर तो यह भी जरूर कर लीजेगा तो बस यही ची कि यही है चिएर है तूम नहीं है सिमों आपके तो जरूरं प्रूर्ण पर्चिवगी चर यही चोट्राय कीच लिक है το प्र श्के रिचल कर देए लेकि可愛 कि अच बनियु कुछ दाइ कक है तो इंट शुआर dec falls जरूर है कि उहीं होगी च्यत